नमस्कार, मेरा नाम aditya pandey है और आप UPFirst देख रहे हैं। uttar pradesh दरोगा भर्ती 2016 को लेके यहाँ पे कुछ अभ्यर्थी पिछले 31 दिनों से धरना दे रहे हैं। पूरा मामला क्या है, इन्हीं लोगों से जानने की कोशिश करते हैं। पहले तो आप अपना परिचय दे दीजिए और उसके बाद पूरे मामले की जानकारी बता दीजिए।
सर, मेरा नाम लक्ष्मी है और मेरी पीटीएस मेरठ में दरोगा की ट्रेनिंग हुई है बारह महीने की। सर, ये वैकेंसी सोलह में आई थी और हमारा पूरा प्रोसेस करा के हमें 2019-20 एक साल ट्रेनिंग हुई हमारी। और उसके बाद हमारा एक मामला चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में, तो हमें जो है बारह महीने की ट्रेनिंग कराने के बाद घर भेज दिया गया, ये कह के कि आपका मामला सुप्रीम कोर्ट में है और जैसे ही ऑर्डर आएगा आपकी ज्वाइनिंग करा दी जाएगी। ट्रेनिंग करने के बाद हम लोग लगभग पंद्रह महीने से घर बैठे हुए हैं, हमारा ऑर्डर नहीं आ रहा है और आठ फरवरी से आठ महीने हो गए हैं हमारा ऑर्डर रिज़र्व हुए और हमारी नियुक्ति नहीं हो पा रही है। तो हम अपनी मांगों को लेके कि हमारी नियुक्ति कब होगी, इसको लेके हम धरने पे बैठे हुए हैं। आज हमारा इकतीस दिन हो गए हैं और हम अपने माननीय मुख्यमंत्री जी से यही निवेदन करते हैं कि हमारा जो सुप्रीम कोर्ट में ऑर्डर रिज़र्व है आठ महीने से, उसकी अर्ली मेंशनिंग कराएँ और हमारा ऑर्डर जो है डिलीवर करा के हमें ज्वाइनिंग दे। हम कब तक भटकते रहेंगे? हमारा पाँच साल पूरे हो गए हैं, एक इलेक्शन से दूसरा इलेक्शन आ गया है और अब तो हमें ये लगता है कि हमारे मुख्यमंत्री जी चुनाव में इतना व्यस्त हैं कि वो भूल गए हैं कि उन्होंने दरोगा भर्ती 2016 कराई भी है। उन्हें लगता है कि हमारी ज्वाइनिंग हो चुकी है, सिर्फ कागज़ों पे हो चुकी है, पर ज्वाइनिंग करा के हमें घर बैठा दिया है। और हमें ट्रेनिंग में सिर्फ पैंतीस सौ रुपये मिलता था और उसके बाद जब हमें घर भेजा गया तो हमें हमें बता दिया कि इसके बाद आपको पैंतीस सौ भी नहीं मिलेगा। तो अब उनके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ा है क्योंकि उन्हें हमें कोई सैलरी नहीं देनी पड़ रही है। और कब हमारा ऑर्डर आएगा इसकी भी हमें कोई जानकारी, हम जहाँ जहाँ कोशिश कर सकते हैं हमने हर जगह जाके प्रयास किया। हम आज भी भर्ती बोर्ड गए थे और हमें सिर्फ आश्वासन ही हर जगह से मिला है कि आपका हम हम प्रयासरत हैं, आपको जल्दी हो जाएगा, आप ईश्वर पे भरोसा रखें। लेकिन कब तक ईश्वर पे भरोसा र-, ईश्वर पे तो भरोसा है, लेकिन कुछ काम आपकी भी जिम्मेवारियाँ जो आपको करनी पड़ेंगी। आप सोचो ट्रेनिंग करा के बैठा दें और ये लोग घर पे बैठे रहे, एक, एक दिन तो ऐसा आएगा जब घर से बाहर निकल के हम अपने नियुक्ति के लिए बात करेंगे। तो यही निवेदन करते हैं कि जल्द से जल्द हमारी ज्वाइनिंग हो।
अच्छा, आपने एक लाइन इस्तेमाल किया है कि ईश्वर पे भरोसा रखो, ये ईश्वर पे भरोसा रखो वाले लाइन किसने लिया था?
जी। ईश्वर पे भरोसा जिससे भी हम मिलते हैं हमारे अधिकारी, वो हमें सत, मतलब सेटिस्फाई करने के लिए ही बोलते हैं लास्ट में कि आप ईश्वर पे भरोसा रखें, परेशान ना हो, आपका हम प्रयासरत हैं, आपका जल्दी से जल्दी ज्वाइनिंग करा देंगे।
पिछले 21 दिनों 31 दिनों से आप लोग धरना दे रहे हैं, अभी तक सरकार की तरफ से कोई फैसला आप लोगों के लिए आया है, कोई आप लोगों से अभी तक मिलने आया है इस पूरे मुद्दे को लेके?
जी नहीं, अभी तक कोई भी नहीं आया है। और स्टार्टिंग में हम लोगों ने सोचा था कि हम लोग दो या तीन दिन यहाँ बैठ पाएंगे, शायद हमारा हमारी मांग को लेकर कुछ मतलब कि उधर से कोई प्रयास हो सरकार की तरफ से, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आज आप देख सकते हो कि पूरे तीस दिन से ऊपर हो गए हम लोग को, तीन से तीस दिन हो गए हम लोग को, लेकिन कोई भी नहीं आया। किसी ने जाने की कोशिश भी नहीं की है कि हम यहाँ बैठे हैं, क्यों बैठे हैं, रीज़न क्या है और किस अवस्था में यहाँ बैठे हुए हैं, ये भी नहीं कोई जान रहा है। हमारे दो साथी जिनको यहाँ पे मतलब डेंगू हो रखा है तो वो अब नहीं आ पा रहे हैं, तो लोग मतलब बीमार हो रहे हैं, मतलब तीस दिन में लोग बीमार हो रहे हैं। यहाँ पे धूप है, बारिश है, हर चीज़ को हम लोग बर्दाश्त कर रहे हैं, सिर्फ किस लिए कि हम लोग जो जायज़ मांग है हमारी उसके लिए। अगर नाजायज़ होती तो बात ही अलग होती, पर हम लोग को ट्रेनिंग करा दिया गया और हम लोग ट्रेनिंग के बाद सिर्फ ज्वाइनिंग ही हमको मिलनी है, वो हमें नहीं दी जा रही है, तो इसके लिए हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं बस।
कहाँ से आई हैं आप?
सर हम तो लोकल के ही हैं, lucknow.
आप लोकल lucknow?
हाँ जी।
आप लोग यहाँ पे जितने लोग हैं सारे लोग lucknow के हैं?
ना ना, ऐस
नो सर, मैं दिल्ली से हूँ।
आप दिल्ली से यहाँ पे आई हैं सिर्फ धरना के लिए?
जी जी सर।
यहाँ
कुछ कब से आप रुकी हुई हैं यहाँ पे?
सर पच्चीस तारीख से।
पच्चीस तारीख, यानी लगभग आपको एक महीना हो गया यहाँ पे रखे
पच्चीस जी।
सर यहाँ पे दूसरे स्टेट से भी लोग आए हैं, झारखंड से भी हमारे एक भाई आए थे, वो काफ़ी दिन यहाँ रुके हैं, लेकिन उन्हें जाना पड़ा फाइनली क्योंकि उनके पिताजी की तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई।
जी जी।
तो लोग झारखंड से भी आ रहे हैं, बिहार से भी आ रहे हैं और काफ़ी दूर दूर से, वेस्ट से भी आ रहे हैं, दिल्ली से भी आ रहे हैं, जैसे आपने अभी जाना, तो काफ़ी दूर से लोग आ रहे हैं यहाँ पे, अपना टाइम दे रहे हैं। परेशान हैं लोग, क्या करें अब, क्योंकि अब टाइम बहुत हो गया, इक्कीस महीने हो गए हम लोगों को, इक्कीस महीने हो गए, आठ महीने से हमारा जो कोर्ट में ऑर्डर वो भी रिज़र्व है, जबकि ऐसा जायज़ नहीं है, उसको आ जाना चाहिए था अब तक, तीन महीने के बाद तो आ ही जाना चाहिए था, लेकिन सरकार कुछ भी नहीं कर रही है हमारे लिए। ये हम लोग बहुत ज़्यादा इस चीज़ का अफसोस है हम लोग को कि आ, मतलब जिससे हमें थोड़ा सा ये है कि एक अभिलाषा है कि मतलब कि हो सकता है कि वो हमें सुने, हमारी मांग को क्या कहते समझे, क्योंकि मांग भी हमारी ऐसी है जो मतलब कि जायज़ ही है, तो वो नहीं सुन रही है, तो इससे हमें बहुत अफसोस हो रहा है। हम दिन पर दिन बहुत परेशान हो रहे हैं, हताहत हो रहे हैं। तो सरकार से हमारी यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अब तो कुछ सुनिए, वरना हो सकता है कि अभी तो हम लोग अनुशासन से यहाँ बैठे हुए हैं, लेकिन अगर अगर आगे कोई सुधि नहीं ली गई है तो हम लोग के कुछ और भी रणनीति हो सकती है। हो सकता है हम लोग आमरण अनशन पे जाएं, और हो नहीं सकता है, ये होगा, आमरण अनशन होगा हमारी तरफ से, क्योंकि अब जो हो रहा है ना, जो अब जो पानी है ना सर से ऊपर जा रहा है, क्योंकि हमारे इसी ट्रेनिंग के बाद में पंद्रह महीने के दौरान हमारे दो साथी, उनका देहांत हो गया, दो साथी, ठीक है, पंद्रह महीने जो हमारी ट्रे, ट्रेनिंग करने के बाद जो हम लोग को घर पे बैठा दिया गया, उस टाइम पीरियड में हमारे दो साथी हैं, उनकी डेथ हो चुकी है, ठीक है।
यहीं पे यहीं पे अच्छा।
और ऐसे भी साथी हैं जिनके किसी की माँ, किसी की बाप, मतलब घर में कोई ना कोई उनकी डेथ हो चुकी है, तो उनको क्या, उनको उनको कौन सा मुआवजा मिलने वाला है? कुछ नहीं उनको मिलने वाला है। तो बहुत सी क्षति हम लोगों को हो रही है और अभी भी हम लोग बेरोजगारी हैं।
आशीष, थोड़ा पास कैमरा लेके आइए और ये टेम्पलेट दिखाइए जिस टेम्पलेट पे लिखा है कि भर्ती बोर्ड बैठा है मौन, युवाओं का दर्द समझे कौन। uttar pradesh सरकार जो हरदम ये वादा करती है कि वो युवाओं के साथ है, वो क्यों इन युवाओं की मांग नहीं सुन रही है, ये भी जानना जायज़ होता है। अच्छा, ये बताइए, आने वाले समय में uttar pradesh में इलेक्शन होने वाले हैं, अगर आप लोगों की मांगें पूरी नहीं होती हैं तो आप लोग क्या करेंगे?
देखिए, हम लोग तो पहले बार अपने खुद को विभाग का अंग मानते हैं। बारह महीने ट्रेनिंग किया है, कहीं ना कहीं हम विभाग के अंग हैं। हम जो हमारा जो चल रहा है धरना प्रदर्शन चलता रहेगा, बस हाँ इसका रुख बदल सकता है। जैसे हमारी बहन ने बताया कि हम लोग आमरण अनशन में जा सकते हैं, तो अगर हमारी मांगें नहीं सुनी गई तो हम आगे जाके भूख हड़ताल में जा सकते हैं।
आप लोग कल कुछ बता रहे थे कि कोई सुंदर कांड वगैरह कुछ करने वाले हैं, ये क्या है?
जी, हम लोग प्रशासन के लिए थोड़ा सा कि हमारी बात पे ध्यान दें, उनको एक तरीके सांकेतिक तौर पे ये प्रदर्शन करते हैं, उसी तौर पे कल हमारा सुंदरकांड है। इससे पहले भी हम लोगों ने सफाई की उस और बाकी एक ठेलिया ठेला वगैरह भी चलाया है, वो भी प्रदर्शन के तौर पे किया है, तो उसी तरह आगे ये है कि सुंदरकांड करा रहे हैं।
देखिए, जो भी हमारा होता है ये अनुशासन के अंदर ही रहता है। हम लोग बारह महीने की जो ट्रेनिंग किया है वो अनुशासन का ही किया है, तो जो भी होता है अनुशासन के तहत ही होता है। लेकिन अगर पानी सर से ऊपर चला जाएगा तो फिर क्या कर सकते हैं हम लोग।
अच्छा, आप लोगों को 31 दिन हो गए हैं यहाँ पे पूरा धरना प्रदर्शन करते हुए, अभी तक इन 31 दिनों में आप लोगों ने क्या-क्या किया है और प्रशासन की तरफ से अभी तक आपको क्या बोला गया है?
हमें जो भर्ती बोर्ड से कहा जाता है, हम उनकी आज्ञाओं का पालन करते हैं। भर्ती बोर्ड जाते हैं, उन्होंने कहा कि हम ईश्वर पे ध्यान रखिए, तो इसी उन्हीं के पर्पज़ से, उन्हीं के दिशा निर्देश पे कल हम सुंदरकांड करेंगे। जो जो वो कहेंगे उसी के अनुसार चलेंगे। उन्होंने हमें सशर्त नियुक्ति दिया, हम गए। दो हज़ार नियमावली 2015 के तहत हमें नियुक्ति दिया गया, जिसमें हमें वेतन मिलना चाहिए था। उन्होंने हमें वेतन नहीं दिया। घर जब हमारा सुप्रीम कोर्ट से आर्डर आया कि इनकी पीओपी नहीं होनी चाहिए, तो इन्होंने केवल सात दिन कागज़ की कार्रवाई खेली। उसमें एक डीजी साहब थे, उन्होंने लेटर लिखा कि शर्त पे इनको हम घर भेजें। इन्होंने जवाब नहीं दिए दे पाए। डीजी ट्रेनिंग आपस में सहमत लिए, उसके बाद एक लेटर निकाले कि ये जो है सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार इनको भेजा जा रहा है। जो सुप्रीम कोर्ट का कोई आदेश नहीं था, वो हाई कोर्ट का आदेश था। इस शर्त पे हम लोगों को घर भेज दिया गया है। अभी वो जो सात हफ्ते का कागजी कार्रवाई खेले हैं, अभी उस पर हम लोग आगे कार्रवाई करेंगे। अभी हमारी पहली नियुक्ति हो।
तो आशीष, पास आइए, एक एक टेम्पलेट को दिखाइए और जिम्मेदार सरकारों को ये बताइए कि जिन युवाओं की नौकरी को लेके वो ये कहते हैं कि हम सारे युवाओं को नौकरी दे रहे हैं, हम uttar pradesh के सारे युवाओं को अच्छी व्यवस्था दे रहे हैं, वो कैसे ये कर रहे हैं, ये बताने की कोशिश करिए। बाकी धन्यवाद रहेगा।